Dear student, we have to discuss about the integrated curriculum. देखिए, हम इंटीग्रेटेड करिकुलम की बात कर रहे हैं तो हमारा फोकस है थ्योरी प्रैक्टिस गैप, इसको मिनिमाइज करना। जो कुछ हम क्लासों के अंदर सीख रहे हैं प्रैक्टिकली हमने वैसा परफॉर्म करना है, और उसके बाद अगर हम वैसा परफॉर्म नहीं कर पाते और हमें किसी जगह पे रेजिस्ट करना पड़ता है तो हमने रेजिस्ट करते हुए किस अंदाज में हमने अपने वैल्यू सिस्टम को सामने रखते हुए इस कल्चर डाइवर्सिटी को हमने पीस के साथ, अमन के साथ हमने कैसे उसको एड्रेस करना है। यहाँ पे एक अदर फैक्टर जो हमारे पास आया है वो है जेंडर इनइक्वालिटीज़। बहुत सी इनइक्वालिटीज़ हैं जिनके अंदर हम जेंडर इनइक्वालिटीज़ की बात करते हैं। हमने इससे पहले जो बात की थी, अगर पहले लेक्चर के अंदर जब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात कर रहे थे तो हमने एक इश्यू था जिसके अंदर जो है ना हमने कहा था कि हमारे यहाँ जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है with respect to education and employment, और उसके ऊपर हमने डिस्कस भी किया और हमने उसके ऊपर बात भी की कि हमारे यहाँ अभी भी बहुत से ऐसे एरियाज़ हैं, मैं अब पाकिस्तानी पार्टिकुलरली पाकिस्तानी कंटेक्स्ट में बात करना चाहूँगा, जहाँ पे फीमेल्स के लिए गवर्नमेंट ने अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दी और कल्चरल पैरामीटर्स ऐसे हैं जहाँ पे वालदैन बच्चियों को स्कूलों में जाने नहीं देते। अब देखें यहाँ पे ये जेंडर डिस्क्रिमिनेशन है। अब नंबर एक, जब हमने उनको एजुकेशन नहीं लेने देनी तो हम एम्प्लॉयमेंट के अंदर भी वो अपना रोल प्ले नहीं कर सकेंगे। तो उसके ऊपर जो हमारे पास था उसके ऊपर बहुत से काम हुए और आपने देखा एजुकेशन फॉर ऑल, और उसके बाद तमाम बच्चों के लिए कानून बनाया गया, स्कूल एजुकेशन के ऊपर किया गया। यहाँ पे जो हम फोकस कर रहे हैं, यहाँ पे हम फोकस कर रहे हैं कि हमने ये चीज़ सीख ली कि यहाँ पर हमारे पास इनइक्वालिटीज़ नहीं होगी, हमने ये लर्न कर लिया। लर्न करने के साथ अब सोसाइटी के अंदर जब इंटीग्रेटेड करिकुलम की बात करते हैं तो वहाँ पे हमने पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग जो एम्प्लॉयड और अंडर एम्प्लॉयड जो यंग पीपल हैं, हमने अकॉर्डिंगली उसके मुताबिक हमने कवानीन वज़ा करने हैं।
उसके मुताबिक हमने रूल्स एंड रेगुलेशन बनाने हैं। यानी अगर मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँ उसके बारे में, अगर हमारे पास फीमेल की पॉपुलेशन में प्रपोर्शन ज़्यादा है तो हमें जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ के अंदर भी हमें उनकी प्रपोर्शन ज़्यादा करनी पड़ेगी। जिस तरह देखें कि हम बहुत से एरियाज़ को जहाँ पे इनइक्वलिटीज़ आती हैं हम एड्रेस करते हैं। हम हमारे यहाँ जो स्पेशल चिल्ड्रन हैं, हम उनके लिए हमने अलहदा से कोटा बना दिया हुआ है कि जी ये हमारी सोसाइटी का इतना हिस्सा है और जॉब प्लेसमेंट के अंदर भी इनको इतना हिस्सा दिया जाए। ये चीज़ जब हम थ्योरेटिकल पढ़ाएंगे तो वो हमारे पैरामीटर्स में आएगी। प्रैक्टिकली जहाँ पे डिसीजन मेकिंग का हम हिस्सा बनेंगे सस्टेनेबल सोसाइटी के अंदर, यंग लर्नर जब वहाँ पे उसका एक हिस्सा बनेगा तो वो वहाँ पर इसको बाकायदा एड्रेस भी करेगा और एड्रेस करने के बाद अकॉर्डिंगली रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो किया जाएगा। अब हमारे पास जब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं तो उसके अंदर सस्टेनेबल इकोनॉमी भी शामिल है और सोसाइटी भी शामिल है। यानी हमने अब तक सोसाइटी की बहुत सी बातें की हैं, सस्टेनेबल सोसाइटी की बात की है, उसके अंदर जो एक फैक्टर है वो है सस्टेनेबल इकोनॉमी। देखें, हमारी नई जनरेशन के लिए मुख्तलिफ जॉब अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो करना, बनाना जो है, ये भी गवर्नमेंट का काम है। ये भी हमारे पास इसके बाद उस बच्चे को यूनिवर्सल एक्सेस भी होनी चाहिए। यानी अगर मैं बात करता हूँ कि सोसाइटी की, और सोसाइटी के अंदर मैं बात करता हूँ तो सोसाइटी के अंदर जब हम सस्टेनेबल सोसाइटी का तसव्वुर लेके आते हैं तो हम कहते हैं कि जी हमारे, हम ना सिर्फ इस मुल्क का हिस्सा हैं बल्कि हम जो ग्लोबल सोसाइटी है उसका भी एक हिस्सा है। और ग्लोबल सोसाइटी का हिस्सा है तो इसका मतलब है कि हमारी जो एजुकेशन होनी चाहिए, हमारी जो लर्निंग होनी चाहिए, हमारी जो स्किल्स होनी चाहिए वो भी इंटरनेशनल होनी चाहिए। हमारी जो अपॉर्चुनिटीज़ होनी चाहिए वो भी इंटरनेशनल होनी चाहिए। हमारा पीस, डेमोक्रेसी, सोशल जस्टिस, ये फिर हम इसे इंटरनेशनल फिनोमेना में हमें ना सिर्फ पढ़ना चाहिए, होना चाहिए, बल्कि हमारा एनवायरनमेंट ऐसा हो कि जब हम प्रैक्टिकल में जाएं तो प्रैक्टिकली भी जो है ना हमारे ये इसके अंदर गैप जो है वो मिनिमम नज़र आना चाहिए।